हेलो प्रेंट्स वेल्कम टू ओपूस कीजीन आज का रेसीपी ग्रेप्स का केक मेरा वीडियो हेलफूल लगा तो लाइक, शेयर, कॉमन किज़े और सब्सक्राइब करना ना भूले ग्रेप्स का केक बनाऊंगी तो इसके लिए क्रेप्स को काटके राखा जूस बनाके राख एक बड़ा मिक्सिंग बाउर ले लिया जो ग्रेप्स का जूस लिया हो आट कर दिया सब में ओयल आट कर दिया और आट करी दिया पीटी सक्खर और अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लोंगी कर देख सकते हैं बादी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया अभी कलर तो आया नहीं इसके लिए एक चुटकी ग्रीन पूड कलर मैं आट कर दिया और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया अभी आट करूंकी माइदा तो स्टेनर ले लिया उसमें एड करूंकी एक चमच बेकिंग पाउडर और स्टेन कर लोंगी जो एक्स्टा पर्टिकल रहेगा वो डिसकाट हो जाएगा और अच्छी तरह से काटन फोल्ट में तर से मिक्स कर लिया अगी कर दिया जो एर्ट बबल्स रहेगा वो भी निकल जाएगा और उपर से ग्रेब से में गर्निसिंग कर देती हूं अच्छी को 180 डिग्री में 10 मिनिट्स पहले से फ्री हीट होने के लिए रख दिया अभी 180 डिग्री में 40 मिनिट्स में बेग कर लूंगी तो ऐसे अच्छी तरह से ग्रेव्स का पीसेस से डेकोरेट कर लेते हैं और चलते हैं अभेन के तरफ बेग करने के लिए ग्रेव्स का के पनके रेडी हो गया परफेक्ट पना के लिए है में चिक करने के लिए एक टूदबिक इंसर्ट किया क्लीन आ रहा है मेंस परफेक्ट बेख हो गया अभी ठंडा होने के लिए छोड़ दीती हूं ठंडा होने को बात काट करके दिखाऊंगी के ठंडा हो गया साइड से थोड़ा लूज कर लिया देखी सकते है बादी आच्छा के बनके रेडी हो गया बादी सॉप्ट और स्पांजी बना है तो भी केक काटिन करके दिखाती हूं कितना अच्छा बना है इस बाद ग्रेब्स का केक बना के जो रूट देखिए कैसे लगा कमेंट करके बताइए आई होप वीडियो पसना है पसना है तो लाइक कीजिए नहीं तो सस्क्राइब कीजिए फिर मिलते की न्यूरेश्वी के साथ तब तक लिए बाई थैंक्स फर वाचिंग